करते हैं प्रियंका जी। प्रियंका जी, चुनाव की रणभेरी बज चुकी है और रणभेरी बजने के बाद ऐसा लग रहा है कि बीजेपी 400 की तरफ आगे बढ़ने के लिए हर संभव प्रयास करेगी, जो हर पॉलिटिकल पार्टी का अधिकार होता है। पहले ram mandir, अब caa. लेकिन आप कह रहे हैं कि ये लोग आ गए तो हमारे लोग कहां जाएंगे?
सभी को नमस्ते अमीश जी। हम लोग एक बड़ी सिंपल बात कर रहे हैं। देखिए आ, आज जॉबलेसनेस का आलम देश में ये है कि उत्तर प्रदेश में 93,000 लोगों ने अप्लाई किया 64 पीएन जॉब्स के लिए। उसमें 50,000 ग्रेजुएट्स थे, 38,000 पोस्ट ग्रेजुएट्स थे और 3,700 पीएचडी थे।
जी,
इन्होंने पियन की जॉब के लिए अप्लाई किया। अब अगर जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स हैं उनको आप अपने देश में नागरिकता दे देते हैं तो उनका हमारे बच्चों के संसाधनों में हिस्सा बढ़ता है, पहली चीज। दूसरी चीज, कल आपने देखा कि हमारे देश में किसान को आतंकवादी बुलाया जा रहा है, हमारी सरकार द्वारा रास्ते में कीले बिछाई जा रही है, उनको दिल्ली नहीं आने दिया जाता, उनके ऊपर पैलेट गन्स बरसा रही है भाजपा। पर इलीगल इमिग्रेंट्स की इतनी हिम्मत हो गई कि वो सीएम निवास, एक चुने हुए पॉपुलर मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी के खिलाफ बार बार उन्होंने माफी मांगने को कहा, पाकिस्तानियों ने एक हिंदुस्तानी सीएम को माफी मांगने को कहा।
घेराव कर लिया।
ये हालत हो रही है। भाजपा वोट बैंक की राजनीति कर रही है। लास्ट मिनट में अब वो क्या बोले जाके लोगों को कि हमने तुम्हारा पेट्रोल सौ रुपए पार कर दिया, कि हमने करेंसी की साख इतनी गिरा दी कि आज 88 रुपीस का हो गया डॉलर, कि हम तुम्हारा पेट, कि हमने तुम्हारे लिए महंगाई, कमर तोड़ महंगाई।
आप कह रही है कवर अप करने के लिए, अपनी मिस गवर्नेंस को कवर अप करने के लिए caa आया है।
ये भी तो देखिए ना अभी क्या चल रहा है आजकल, दबा के खाना है, नाम नहीं बताना, इलेक्टोरल बॉन्ड, ये सब इशुओं से साइडलाइन करने को।
लेकिन जिनका हम नाम दिन रात लेते थे, यानी कांग्रेस जिनका नाम दिन रात लेती थी, उन्होंने तो कोई पैसा ही नहीं दिए।
पूरी डिटेल नहीं आई अभी, पूरी डिटेल नहीं आई अभी।
पूरी ठीक है, अब अब जितनी आई उसमें तो नहीं निकल के आया, लेकिन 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 इंटरेस्टिंग है सब चीजें।
अमीश जी, अमीश जी,
सुधांशु त्रिवेदी, चुनाव से ठीक पहले caa क्यों आया, यह सवाल जरूर पूछा जाएगा। ऐलान जंग हो गया है,
ये सवाल ही अपने आप में बेमानी है। caa तो दिसंबर 2019 में आया था, चुनाव के छह महीने बाद।
क्यों? तो नोटिफिकेशन अब क्यों आया चार साल बाद?
अरे भैया, जनवरी 2020 में नोटिफिकेशन हुआ था केवल, और दो साल पड़ गए थे कोविड के, तो रूल्स का फॉर्मेशन अब हुआ है, यही कहते हैं। और देखिए, झूठ का साम्राज्य बोलने वाले मुख्यमंत्री क्या बोलते हैं। अभी आपकी बाइट तो बोला ना, ढाई से तीन करोड़ माइनॉरिटी है। मैं सारे करोड़ों दर्शकों को कहता हूं जाके चेक करो, पाकिस्तान की पॉपुलेशन है इक्कीस बाईस करोड़ के आसपास, वहां हिंदू बचा है वन परसेंट से कम, सत्रह लाख के आसपास हिंदू बचा है। और सुनो, बांग्लादेश की पॉपुलेशन है सोलह साढ़े सोलह करोड़।
ये डाटा भी आप ज्यादा बता रहे हैं, सत्रह लाख नहीं है, मुझे नहीं लग रहा।
नहीं नहीं, मैं ऑफिशियल आंकड़ा, अब सुनिए, बांग्लादेश की पॉपुलेशन है सोलह कुछ करोड़, सोलह करोड़ कुछ लाख, और वहां हिंदू है साढ़े सात परसेंट, यानी एक करोड़ के आसपास।
ऑफिशियल आंकड़ा ये होगा, लेकिन सत्रह लाख है नहीं हिंदू।
मेरे भाई एक सवा करोड़ से ऊपर है नहीं, और झूठ बोल रहा है पढ़ा लिखा मुख्यमंत्री कि ढाई से तीन करोड़ माइनॉरिटी है।
यह है असली चेहरा। और इसके साथ इन्होंने यह भी साबित कर दिया कि इन्हें दुश्मनी सिर्फ भारत के हिंदुओं से नहीं है, हिंदू मात्र से दुश्मनी है, चाहे किसी भी देश का रहने वाला हो। और मैं पूछना चाहता हूं अमीश जी, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, अभी संसाधनों के ऊपर मैं पूछना चाहता हूं, ये दिल्ली आया, दिल्ली बसा था, बहुत बड़े माइग्रेंट्स आए थे, तो सैंतालीस में आपके हिसाब से तो उन्हें भगा देना चाहिए था जो पाकिस्तान से आए थे।
हमारे हमारे साथ यहां पर पाकिस्तान से आए हुए कितने हिंदू हैं, हाथ खड़ा करें। अच्छा आप लोग हैं, ठीक है, ठीक है, जी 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 जी।
यूपीए सरकार का ऑफिशियल डाकरा है, श्री प्रकाश जायसवाल ने एमओएस बोला था कि इस देश में दो करोड़ बांग्लादेशी मुस्लिम घुसपैठिए हैं, भारी संख्या में दिल्ली में हैं। ये केजरीवाल सरकार ने जो कहा ना एक हजार रुपए हम हर महिला को देंगे, उन्होंने वेरीफाई किया है कि रोहिंग्या और मुस्लिम को न, और बांग्लादेशी को नहीं देंगे? नहीं किया। या वो दावे के साथ कह सकते हैं ये स्टेट गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी इसमें सेंटर नहीं आता बीच में, कि उनकी स्टेट में एक भी बांग्लादेशी घुसपैठिया नहीं है। इसका मतलब सरकारी खजाने से बांग्लादेशी घुसपैठियों को पैसा देने को तैयार है, हजार हजार रुपल्ली, और यहां कह रहे हैं कि साहब हमारा, वो हमारा नौकरी खाली जाएगी। यह दर्शाता है कि असलियत हकीकत क्या है।
मैं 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 जवाब ले लेता हूं प्रियंका जी से, लेकिन मेरे सवाल का, क्योंकि आपने बोला ये सवाल बेमानी और मेरे सवाल का जवाब नहीं आया, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। प्रियंका जी, कई सारे गंभीर सवाल डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने उठाए, बीजेपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने। एक सीधा सवाल है, क्या बीजेपी एक नैरेटिव बिल्ड कर रही है कि ऑपोजिशन इज एंटी हिंदू?
मैं सुधांशु जी, पहले सुधांशु जी की बात का जवाब दे देती हूँ। देखिए, सुधांशु जी हैं बीजेपी से, यानी कि बहुत झूठी पार्टी। इन्होंने आपको ये नहीं बताया कि 2020, 5 दिसंबर 2020 को इनके यूनियन मिनिस्टर नित्यानंद राय ने सदन में रखा आंकड़ा कि उनके पास आंकड़ा ही नहीं है कितने लोग आ रहे हैं, उनके पास इतना कॉम्प्लेक्स इशू है इलीगल इमिग्रेशन का, आंकड़ा नहीं है, बट हाँ 2017 का है, 2018 का है, 2019 का है, और ये तीन सालों में एक लाख दस हजार सिक्स फोर्टी टू सिर्फ बांग्लादेशी आए, पाकिस्तानी अफगानिस्तानी में भी गिन नहीं रही। इसके बाद 2012 दिसंबर 2023 को इनको लताड़ पड़ी भाजपा को सुप्रीम कोर्ट से। इनके union home secretary Ajay Kumar Bhalla ने कहा, बताया कि हजार किलोमीटर तो बांग्लादेश बॉर्डर का ऐसा है जिसपे हम फेंसिंग नहीं कर पा रहे और लोग आते जा रहे हैं, ये सत्रह हजार लोग हैं, इनको लीगल कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने लताड़ा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तुम कितने इलीगल इमिग्रेंट्स को नागरिक बनाना चाहते हो, तुमने अब तक फेंसिंग क्यों नहीं कंप्लीट की, तुमने बॉर्डर सुरक्षा के लिए क्या किया। ये हुआ, ये इस, यही बता रहे हैं arvind kejriwal जी बार बार कि अब तो लीगलाइज हो गई, लीगलाइज हो गई तो पाकिस्तान से कोई आ
लेकिन लेकिन
एक
जाएगा,
लेकिन मैं एक आरोप
मिनट में जवाब देना चाहता हूं।
अफगानिस्तान से कोई आ जाएगा।
बीजेपी भी जो लगा रही है, मैं उसके ऊपर भी आऊंगा, फिर मैं आप लोगों के पास आता हूं।
देखिए, झूठेपन की हद होती है।
डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी, मेरे मेरे प्रश्न का सवाल, मेरे प्रश्न का जवाब।
इन्होंने कहा फेंसिंग नहीं हुई। मैं पूछना चाहता हूं बांग्लादेश से लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट कब हुआ? बोलिए, डेट बोलिए, डेट बोलिए, बांग्लादेश से लैंड बाउंड्री।
मैं आप मेरे को बता दीजिए फेंसिंग हुई कि नहीं हुई, आप ये बता दीजिए हुई है कि नहीं हुई, बताइए आप, बताइए, बताइए कि कितने, इनसे पूछिए।
मैं ये तो बता रहा हूं, लैंड, लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट ही नहीं हुआ। अब पूरी बात सुनिए, बांग्लादेश से सीमा का निर्धारण ही नहीं था हमारी सरकार से पहले।
जी।
2017 में जाके लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट हुआ है, तब जाके बांग्लादेश के साथ सीमा डिमार्केट हुई है, वरना आधा गांव भारत में आधा बांग्लादेश में था।
Yes, that is true.
और अब फेंसिंग शुरू हुई है और अभी तक केवल कुछ किलोमीटर यानी 100 किलोमीटर के आसपास की हुई है। अगले कुछ साल लगेंगे जब पाकिस्तान की तरह फेंसिंग होगी।
तो रोकोगे कैसे?
झूठ बोलने की हद है, जिन्होंने सीमा का निर्धारण नहीं किया वो
रोकोगे कैसे?
Point, point.
कहते हैं फेंसिंग। इसीलिए मैं कहता हूं झूठ का कारोबार ये लोग इतना करते हैं, झूठ बोलने से पहले 10 बार सोच लेना चाहिए। और मैंने इनके गृह राज्य मंत्री को
सुनिए मेरी बात,
I, I'll give you, I'll give you a chance.
कोट किया है, श्री प्रकाश जायसवाल ने 2 करोड़ बोला था कि नहीं बोलिए, हां या ना बोलिए।
short answer, short answer, short answer.
जी जी जी, लेकिन मेरे सवाल का जवाब नहीं आ रहा सुधांशु जी।
देखिए, जब मुन्नी, जब मुन्नी, जब मुन्नी दिल्ली आई थी ना, तो हमारे बजरंगी भाईजान छोड़ने गए थे।
मैं अब ओके 30, ओके मेक योर पॉइंट।
मुन्नी के मम्मी पापा को दिल्ली में नहीं बसा लिया, ये नहीं कि तुम्हें भी नागरिकता देते हैं। इनसे पूछिए नंबर कितना है, ये पूछिए।
ये मुन्नी फिल्म में जीते हैं भैया का, हकीकत की जिंदगी से कोई लेना देना नहीं है। और सुनिए, जो बजरंगी भाईजान छोड़ने गए थे उनके पापा आरएसएस के वो थे स्वयंसेवक, याद है शाखा प्रतापगढ़ की शाखा के
देखिए
छोड़ने गए ना, फिर आप क्यों रख रहे हैं, यही बताइए।
चतुर्वेदी जी थे। तो हमारे ही दिल में वो रहता है कि सबको हम पूरी तरीके से ईमानदारी से
इन ये सारे
नहीं, देखिए देखिए,
करते हैं।
पाकिस्तानियों को देश में बसा के क्या करना चाह रहे हैं?
अच्छा, और एक और बात मैं कहना चाहता हूं, सुनिए, मैं सुनिए सेफ की बात कहता हूं।
हमारी बेटियां सेफ होंगी क्या? कहां बसाएंगे उनको? आप बताइए कहां बसाएंगे, बताइए कहां
अब सुनिए, एक दर्जन
नहीं वो ये ये
बसाएंगे?
उदाहरण दे सकता हूं, एक मिनट, एक दर्जन उदाहरण दे सकता हूं जहां बांग्लादेशी मुसलमानों का आतंकवादी गतिविधियों में उदाहरण है।
इनका सवाल है। जी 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 जी,
2005, 6, 7, 8, 9, 10, बताइए। सुनिए, लखनऊ, फैजाबाद, बनारस के लेकर जयपुर ब्लास्ट से लेकर हैदराबाद से लेकर, सुनिए पूरी बात होने दीजिए, शांत बोलिए, शांत।
फिर क्यों बसा रहे हैं उनको? बसाना क्यों उनको?
बांग्लादेशी मुस्लिम, एक चुनौती से कहता हूं, आतंकवादी घटना बताइए जिसमें पाकिस्तान या बांग्लादेश के हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध।
आज 2024 में मुझे बताएं, जब ये संसाधन क्रिएट नहीं कर पाए इनफ, लिमिटेड संसाधन है लोगों के पास, तो कैसे कितना डिस्ट्रीब्यूट और डिवाइड करना है, इनसे पूछ लीजिए।
ठीक है, you made your point, you made your point. Second Sudhanshu,
कि सुनिए, केजरीवाल जी का वीडियो है कि जब तक केजरीवाल बैठा है वक्फ बोर्ड को पैसे की कमी नहीं होगी, इतना पैसा रहेगा, इतना पैसा रहेगा है, तब संसाधन नहीं याद आता है, हैं?
सर आप क्यों, आप रोहिंग्या को डिपोर्ट क्यों नहीं कर रहे?
मौलवियों को तनख्वाह देने में संसाधन नहीं याद आता है। वाह भाई वाह,
कैसे घुस रहे हैं देश में, बताइए, बताइए कैसे घुस रहे हैं,
अच्छा एक सेकेंड,
हमारे टाइम में घुसे हैं, हमारे टाइम घुसे हुए बताइए।
कैसे घुसे? आपके टाइम में घुसे 2017 में, आपके टाइम में घुसे।
अच्छा रोहिंग्या, अच्छा चलो, अरे सुनिए, अरे सुनिए, रोहिंग्या पे एक ट्वीट दिखाइए, केजरीवाल का एक ट्वीट रोहिंग्या पे, केजरीवाल का एक ट्वीट रोहिंग्या पे ना,
आप ईडब्ल्यूएस फ्लैट दिए उनको दिल्ली में, आप दिए फ्लैट। आप हरदीप पुरी कह रहे हैं ईडब्ल्यूएस फ्लैट देंगे, दिल्ली के लोगों के
एक सेकेंड,
रोहिंग्या पे कोई ट्वीट
हक का ईडब्ल्यूएस
मैं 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 वापस
नहीं है।
फ्लैट देंगे।
मैं वापस मुद्दे पर आता हूं। एक सेकेंड, मैं वापस, नहीं नहीं, किसी को जाने की आवश्यकता नहीं है।